सीधा लिये चलते हैं च्छतिसगर के जग्दलपूर जहां प्रधान मंतुई नरेंद्र मोधी जनता को संबोधित कर रहे हैं क्या कुछ कह रहे हैं संवाते आपको पीते नव वर्ष्व में अनेक कदम उठाए गए हैं एक बड़ा स्टील निर्माता राज्य होने के नारण च्छतिसगर को इसका भहुत लाब मिल रहा है च्छतिसगर की इसी भूमिका को विस्तार देते विए आज नगरनार में भारत के सबसे आदूनिक स्टील प्रांट में से एक का लोकारप्ण हुआ है यहां बनने वाला स्टील भारत के ओटो मुबिल एंजिनरिंग और तेजी से बढ़ते डिफेंस मैनिफेक्टरिंग सेक्टर को बहुत काम आने वाला है नई हुर्जा देने वाला है यानि बस्तर में जो स्टील बनेगा उससे हमारी सेना भी ससकत होगी और रक्षान निर्यात में भी भारत का डंका बजेगा इस टील प्रांट के कारण बस्तर सही आसपास के इलाकों के करीब परीब पच्चास हजार नव जवानों को पच्चास हजार नव जवानों को रोजगार मिलेगा केंदर सरकार बस्तर जैसे हमारे आकांची जिलों के विकास को जिस प्रकार प्राक्ठिकता दे रही है उस मिशन को भी ये स्टील प्लांट नई गति देगा मैं इसके लिए बस्तर के 36 गड़ के नव जवानों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों बीते नव वर्षों में केंदर सरकार का विशेश फोकस कनेक्टिविटी पर रहा है 36 गड़ कोफी एकोनोमिक कोरिडोर्स और आधुनी हाइवे मिले हैं 2014 से पहले की तुलना में 36 गड़ का रेल बज़ेट करीब करीब 20 गुना बढ़ाया गया है आज राज्य में रेलवे की कई बड़ी परियोजनाए चल रही है आज हादी के इतने वर्षों में भी अब तक 36 गड़ के ताड़ो की को रेलवे के नक्षे में जगण नहीं मिली थी आज ताड़ो की को नई रेल लाइन की सौगात मिल रही है इससे आदिवासी साथियों को सुविदा भी मिलेगी और खेती किसानी से लेकर बन उत्पादों का परिवहन भी आसान हो जाएगा राइपूर अंतागट डेमू ट्रेन से अब तड़ो की ताड़ो की भी जुड़ चुका है इससे राजधनी राइपूर आना जाना आसान हो जाएगा जगदलपूर दंतेवाड़ा रेल लाइन दोहरी करण प्रोजेक्ट से आवाजाई भी आसान होगी और उद्योगों की लोजिस्टिक कॉस भी कम होगी रेल्वे की ये सारी परियोजनाए इस खेत्र में बड़ी संख्या में रोजगार के नए आउसर भी बनाएगी साथियों मुझे खुशी है कि 36 गण में रेल्वे ट्रेक्स के शत्प्रतिशद बिजली करण का काम पूरा कर लिया गया है इससे रेल की स्पीड भी बड़ेगी और 36 गण की हवा को साप सुत्रा रखने में भी मदद मिलेगी 36 गण में रेल नेट्वर्क के पूरी तरह बिजली करण के बाग राज्य में बंदे भारत एक्स्प्रेस का भी संचालन किया जा रहा है साथियों आने वाले वर्षों में भारत सरकार 36 गण के रेल्वे स्टेशनों का भी काया कल्प करने जा रही है राज्य के तिस से जादा स्टेशनों को अम्रिद भारत स्टेशन योजना के तहर चिन्नित किया गया है इन में से साथ स्टेशनों के पुनर्विकास का सलान्यास किया जा चुका है बिलासपूर, राइपूर और दूर्ग स्टेशन के साथ ही आज जगदलपूर स्टेशन का नाम भी इसी सुची में जुड़ गया है आने वाले दिनों में जगदलपूर स्टेशन शहर का प्रमुक केंद्र बनेगा और यहाँ पर यात्री सुविधाओं को उन्नत बनाये जाएगा बीते नव वर्षों में राज के 120 से ज़्यादा स्टेशनों पर मुक्त भाई भाई की सुविधा उपलब्द कराई गई है साथियों 36 गड़ की जन्ता हर बहन बेटी और युवा के जीवन को सुगम बनाने के लिए भारत सरकार हर संभव प्रयास कर रही है आज जिन परियोजनाओं का लोकारप्ण और सिलान्यास हुआ है उनसे 36 गड़ में प्रगती की गती तेज होगी रोजगार के नए आउसर बढ़ेंगे और नए उद्यमों को प्रोच्छान मिलेगा मैं आपको विश्वाद दिलाना चाहता हूँ कि आगे भी हम इसी गती से निरंतर 36 गड़ को आगे बढ़ाते रहेंगे भारत का भाग्य बदलने में 36 गड़ भी अपनी बहुत बड़ी भूमी का अदा करेगा मैं इन सभी प्रोजेक्स के लिए 36 गड़ के लोगों को फिर से बढ़ाई देता हूँ ये छोटा सा कारकम सरकारी कारकम रहा है तो यहां मैं और ज़्यादा बाते बताने के लिए आपका समय नहीं लेता हूँ अभी दस मिनिट के बार मैं दूसरे एक सारवजेनिक कारकम में बहुत सारे विशए 36 गड़ के नागरीकों के लिए जरूर बताऊंगा विकास की बहुत सारी बाते वहां मैं 36 गड़ के नागरीकों से साज़ा करूंगा गवर्णर स्री यहां तक आए समय निकाला इसके कारण कम से कम राज्य का प्रतनी दित्मतों नजर आ रहा है राजपाल जीजी को 37 गड़ की इतनी चिंता है 36 गड़ के विकास की इतनी चिंता है यह अपने आप में एक सुखत संदेश है बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं सबका नमस्कार तो प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोदी को सुन रहे थे आप जहां वो जगडलपोर में जनसभा को संबोधित कर रहे थे और इस दोरान उन्होंने तमाम रेलवे और सड़क परियोजनाओ की जनकारी जनता से साजा की और आने वाले समय में क्या कुछ सौगाज जनता को मिल सकती है इसके बारे में भी जनकारी देते हुए नज़र आये चुकी 2024 में लोग सभा चुनाओ है उससे पहले पांच राज्यों में जो विधान सभा चुनाओ होने हैं उसी कड़ी में 36 गर और राजुस्थान की जनता को साधने का पूरा जिम्मा बिजेपी ने प्रधान मंत्री नरीन रिमोदी के कंधों पर भी सौपा हुआ है और यही वज़ा है कि प्रधान मंत्री अलग-अलग राज्यों का दोरा कर रहे हैं और जनता को साधने की कोशिश करते हुए नज़रा रहे हैं